नमस्कार गाइस वेलकम बैक तो आप देख रहे हैं सतीस के टिप्ट तो आज हम बात करेंगे जीओ ने अपने रिचार्ज जो बैलेटिक समाप्त हो गई है जिनकी रिचार्ज की तो वो किस तरह से रिचार्ज कर सकते हैं और नहीं करेंगे तो उनको क्या बेनेफिट होगा इसी के बारे में अपन जानेंगे और बिच्तरिस से और क्या-क्या सुब्दा हैं रिचार्ज करने के बारे में तो चलिए विडियो शुरू करते हैं तरिलाइन जियो ने लोकडाउन के समय में अपने उभवताओं का समर्थन करते हुए उनके प्रति जारी जुनून को एक बार फिर से मजबूत किया हैं और सभी जियो क्राकों के लिए इनकमिंग कॉल की सुब्दा जारी रखने की घोचना की हैं इससे ना के वाल कम आये वाले उभगताओं को लाब होगा बल्कि उन्न सभी को लाब होगा जिन्हें चुनुती के समय रिचार्ष करने में असमर्थ हैं माई जीओ माई जीओ डाट कॉम हर जीओ यूजर को कनेक्ट रखने में सच्छम करेंगे जीओ के ग्रहाकों के लिए रिचार्ट की सुब्धा भी निरंतर बनी हुई है और ग्रहाक अपनी सुब्धा के अनुसार बेभिन माध्यों से अपने फोन को रिचार्ज करवा सकते है डिजिटल रिचार्ज की बात करें तो जीओ या सुनिचित कर रहा है कि हर जीओ भुखता अपने रिचार्ज सर्विस के बारे में अपने प्रस्णों और अनुरूद के लिए माई जीओ एपस जीओ डाट कम वेवसाइट पे 2400 घंटे माध्यम से जीओ से जुड़े रह सक करना चाहते हैं उन्हें भी सप्रेल से अधिकांस रिचार्ज आउटलेट उपलब्द होंगे इसके साथ ही थाड़ पार्टी रिचार्ज की सुब्धा भी उपलब्द है जैसे कि फोन पे पेटियम जीपे अमेजन इसके अलावा अन इनुवेटिक जीओ रिचार्ज टूल एक्सीज बैंक और एच्फी बैंक के साथ sms का उपए करके भी अपने फ्रों के रिचार्ज कर सकते हैं जियो रिटेजर से भी जियो ग्रहाक जियो असिस्टेंस रिचार्ज की भी सुधा प्राफ्ट कर सकते हैं आई होब कि आपको वीडियो अचलें वीडियो अचलें प्लिस लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वॉचिंग